Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चीज़ी bread sandwich की रेसिपी शेयर करूँगी, वो भी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल। फ्रेंड्स, आप इसको बनाकर खाएंगे तो आप सच में पिज़्ज़ा बर्गर का टेस्ट भूल जाएंगे और बच्चों को सर्व करेंगे, अगर वो इसको खाएंगे तो आपसे डेली इसी को बनाने का जिद करेंगे, पिज़्ज़ा बर्गर का जिद छोड़कर। फ्रेंड्स, ये बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में और आप इसको बहुत ईजी तरीके से झटपट बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फ्रेंड्स, ऐसी रेसिपी देख रही हो तो मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फटाक से मिल जाए। रेसिपी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करना, वीडियो को बिना इसके पूरा वॉच करना जिससे कुछ भी मिस ना हो, आप रेसिपी बहुत परफेक्टली बने। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर और भी ब्रेड चीज़ पिज्ज़ा की रेसिपी भी अपलोड है, आप उसको विजिट करके देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं और रेसिपी बनाकर ट्राई करिएगा और फीडबैक जरूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करना प्लीज़ फ्रेंड्स। और बिना देर किए चलिए अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के फ्रेंड्स मैंने छः पीसेस वाइट ब्रेड लिया है, आप ब्राउन ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। पाँच मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल करके मैंने ऐसे हैंड से तोड़ कर ले लिया है, आपको कद्दूकस करने का ज़रूरत नहीं है। और मैंने थोड़ा सा पनीर, उसे भी मैंने छोटे पीसेस में क्यूब में कट करके ले लिया है। एक गाजर मीडियम साइज़ का, उसे भी मैंने कद्दूकस करके ले लिया। आप फाइन कट करके भी ले सकते हैं, चाकू से भी कद्दूकस नहीं करना चाहते तो थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक बड़े साइज़ का प्याज, उसे भी मैंने ऐसे गोल पीसेस में कट करके ले लिया है। टू टीस्पून जितना पिज्ज़ा सॉस, आपके पास होम मेड कोई चटनी हो तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते तो इसको स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा, दो पिंच हींग, वन टीस्पून आमचूर पाउडर, वन टीस्पून मोटी कुटी लाल मिर्च, आप फाइन वाली लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं और तीखा अपने अकॉर्डिंग ही रखें फ्रेंड्स। वन टीस्पून धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, नमक अपने स्वाद अनुसार आप रखें। और ये मैंने चीज़ लिया है, प्रोसेस चीज़ लिया मैंने, और ये मैंने बटर लिया है, आप किसी ब्रांड का बटर ले सकते हैं। मैंने गैस को कढ़ाई को रख लिया, गैस फ्लेम को हाई रखा है और इसमें मैंने हाफ टेबल स्पून ऑयल को डाल दिया। ऑयल के गर्म होते ही मैं हींग जीरा को डाल दूंगी। फ्रेंड्स, आप किसी भी ऑयल का यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे, उसके बाद हरी मिर्च को डाल देंगे, आलू को डाल देंगे, तीखी लाल मिर्च को भी डाल देंगे, धनिया पाउडर भी डाल देंगे, नमक को भी डाल देंगे। फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़्यादा देखा आपने स्पाइसेस भी नहीं यूज करने हैं। आमचूर पाउडर को भी डाल देंगे। हम सिंपल सा आलू मसाला बनाएंगे। फ्रेंड्स, हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर यूज़ कर रहे हैं क्योंकि मैंने इंग्रेडिएंट्स में इसलिए नहीं दिखाया है, ये टोटली ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं अगर आपको नहीं डालना है। बट मैंने थोड़ा सा इसीलिए यूज़ किया क्योंकि कलर अच्छा सा आ जाएगा। अब मैंने अच्छे से भूनने के बाद धनिया को ऐड करके गैस को ऑफ कर दिया था। ये मैंने थोड़ा सा पत्ता गोभी लिया है, फाइन कट किया, और एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च उसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। फ्रेंड्स, आप अपने मनपसंद कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं सैलड वाली। अब ये मैंने ब्रेड पीस पे पिज़्ज़ा सॉस को पहले लगा देंगे अच्छे से, और दूसरे एक ब्रेड साइज़ पे मैंने मक्खन को लगा लिया है।
आप अपने मनपसंद होममेड चटनी को भी अप्लाई कर सकते हैं। अब जिस पे मैंने पिज़्ज़ा सॉस लगाया था उस पर मैं आलू वाले मिक्सचर को अच्छे से फैला दें, देंगे स्पून से। मैंने टू टीस्पून भर के आलू का मिक्सचर रखा है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्सचर को लगाने के बाद अब इसके ऊपर पत्ता गोभी को रख देंगे। अब थोड़े से गाजर को भी डाल देंगे ग्रेट किया हुआ। थोड़ी सी शिमला मिर्च के पीसेस को भी फैला देंगे। फ्रेंड्स, जैसे मार्केट में बिल्कुल ये मिलता है वैसा ही हम आपको स्ट्रीट स्टाइल बनाकर दिखाएंगे। अब इसमें पनीर के क्यूब्स को रख देंगे, प्याज के स्लाइस को रख देंगे। फ्रेंड्स, ये हेल्दी भी है और डिलीशियस भी है। आप बनाकर इसको बच्चों को, बड़ों को, सभी को सर्व कर सकते हैं। अब इसमें प्रोसेस चीज़, फ्रेंड्स आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, मोज़रेला या चीज़ या प्रोसेस चीज़ किसी का भी यूज कर सकते हैं। मैंने ये प्रोसेस चीज़ लिया है, आप इसको तोड़ कर भी डाल सकते हैं छोटे छोटे पीसेस में, बट मैंने पूरा स्लाइस ही ऐसे डाला है। अब मैंने उसके ऊपर दूसरा ब्रेड रख कर पीसेस को, जिस पे मैंने बटर अप्लाई किया था, मैंने हैंड से अच्छा थोड़ा सा प्रेस कर दिया। मैंने कढ़ाई में ही थोड़ा सा बटर डाला है, मैंने गैस के फ्लेम को हाई रखा है अभी। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा मक्खन को डाल देंगे जिससे ये मेल्ट हो जाएगा। तो हम टर्न करेंगे तो दूसरे साइड भी अच्छे से अपने आप ही लग जाएगा। अब कवर करके मैंने गैस के फ्लेम को लो कर दिया है। इसको कुछ सेकंड हम कुक होने देंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसे आठ से दस सेकेंड ही कुक होने दिया है। अब देखिए इसको दूसरे साइड टर्न कर देंगे। ये देखिए, अब बटर को नहीं डालेंगे क्योंकि मैंने पहले ही बटर ऊपर से रखा था। अब इसको फिर कवर कर देंगे। फिर हम आठ से दस सेकंड के लिए इसको लो फ्लेम पे कुक होने देंगे। ये देखिए आठ से दस सेकंड बाद ही खोला है। दोनों साइड से अच्छा सा देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी हुआ है। मैंने ऐसा ही दूसरा बनाकर रेडी किया है। अब इसको भी दूसरे साइड टर्न कर देंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है और बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में ये sandwich. देखिए मैंने बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसको मैं कट करके आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, इसमें बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट्स हैं। अगर आप चीज़ स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हैं, बट ये bread cheese sandwich है तो इसलिए इसमें चीज़ का यूज मैंने किया है। ये देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। इसे मैंने केचप के साथ सर्व किया। आप इसको किसी होममेड चटनी के साथ भी खा सकते हैं या चाय कॉफ़ी के साथ भी या विदाउट ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस लगेगा। फ्रेंड्स, आप बनाकर जरूर ट्राई करें। आपको दिखाती हूँ कि मैंने थोड़ा ही चीज़ को यूज़ किया, फिर भी इसमें कितना अच्छा चीज़ पुल आ रहा है, जिसमें मैंने प्रोसेस चीज़ का यूज़ किया है। आप मोज़रेला का यूज़ करेंगे तो और अच्छा पुल आएगा। देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। आप इसको बच्चों को बना कर देंगे तो वो तो इसके दीवाने हो जाएंगे और आपसे रोज़ डिमांड करेंगे इसी की बनाने की। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करना प्लीज़ फ्रेंड्स, और कमेंट करने में कंजूसी ना किया करें फ्रेंड्स। आप कमेंट करते हैं तो मुझे पढ़कर बहुत ही अच्छा लगता है कि आप सभी हमें सपोर्ट करें, तो प्लीज़ कमेंट और लाइक को ज़रूर किया करें और रेसिपी को पूरा ही वॉच किया करें और बनाकर ट्राई करना, फीडबैक जरूर बताना। Thanks for watching my video. Love you too.